हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम चर्चा करेंगे विंड इरोजन और इसके प्रकार के बारे में। तो जैसा कि आप जान अभी तक सॉइल इरोजन, वाटर इरोजन के बारे में पढ़ चुके हैं, जिसमें मृदा की हानि वाटर के कारण हो रही थी। आज हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब आंधियाँ चलती हैं या तेज़ हवाएँ चलती हैं तो उससे मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान कैसे पहुँचती है और इसके क्या कंट्रोल के साधन हैं, उनको रोका कैसे जा सकता है और साथ ही साथ वो किस तरह के मिसमैनेजमेंट क्रिएट करते हैं। तो विंड इरोजन जैसा कि वाटर इरोजन था, अल्टीमेटली विंड इरोजन में भी सॉइल पार्टिकल्स एक स्थान से दूसरे स्थान ट्रैवल करते हैं। बस इसमें अंतर ये है वाटर इरोजन की तुलना में कि वाटर इरोजन में सॉइल पार्टिकल का मूवमेंट वाटर फोर्स के कारण होता था, विंड इरोजन में विंड फोर्स के कारण होता है। और ये काफ़ी, ये ऐसी जगहों पर अधिक होता है जहाँ पर काफ़ी गहन खेती की जाती है या ओवरग्रेजिंग की समस्या होती है, अंधाधुंध कटाई हो चुकी होती है उस पर्टिकुलर एरिया की। यहाँ पर विंड एरोजन ऐसी जगहों पर बहुत ज़्यादा होते हैं। साथ ही साथ क्योंकि डिफॉरेस्टेशन के कारण, वनों की कटाई के कारण या अधिक खेती करने के कारण जो भूमि है वो वातावरण में खुल जाती है, एक्सपोज हो जाती है, जिसके कारण कंटिन्यूस सनलाइट पड़ने से, कंटिन्यूस वेदर के कांटेक्ट में, डायरेक्ट कांटेक्ट में आने से जो कोहेसिव प्रॉपर्टी है सॉइल की वो धीरे-धीरे ख़त्म होती जाती है और जो सॉइल पार्टिकल एक दूसरे से बंधे हुए होते हैं वो एक दूसरे से लूज़ होने लगते हैं और जब हवा चलती है तो ये आपस में टूट जाते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे मैकेनिक्स जो है सॉइल पार्टिकल का मूवमेंट किस तरह होता है विंड एरोजन में। पहला होता है इनिशियन, इनिशिएशन। इनिशिएशन मतलब जहाँ पर सॉइल पार्टिकल लैंड सरफेस से ब्रेक हुआ या जब काफ़ी हवाएँ चली, जैसा कि आप ये देखिए यहाँ पर देख सकते हैं, ये अगर विंड वेलोसिटी यहाँ से चल रही है तो सॉइल पार्टिकल यहाँ से मूव डिटैच होना चालू हो जाएँगे। ठीक है, जो भी सरफेस है वहाँ से सॉइल पार्टिकल डिटैच होंगे। तो ये जो डिटैचमेंट है, तो डिटैचमेंट मीन्स इस जस्ट ये मूव होने के लिए स्टार्ट हो रहे, मूव होने के लिए रेडी हो रहे हैं, इनिशिएट कर रहे हैं, तो ये कहलाता है इनिशिएशन ऑफ मूवमेंट। ट्रांसपोर्टेशन, जब ये डिटैच हो चुके हैं और ये जब आंधी के वेग से, हवा के वेग से आगे की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं इस तरह, जैसे आप देख रहे हैं ये छोटे-छोटे पार्टिकल जंप करके आगे बढ़ रहे हैं, तो ये आपका ट्रांसपोर्टेशन कहलाता है। साथ ही साथ जब ये एयर आगे बढ़ती है किसी सरफेस पे और जब आगे बढ़ के जब आंधी कमज़ोर होने लगती है तो ऐसी संभावना बनती है कि ये जो पार्टिकल्स इसके साथ मूव कर रहे थे ये कहीं पर आके गिर जाएँगे। तो जब ये ज-, जिस जगह पर आके गिरते हैं वो डिपोजिशन कैटेगरी में हो गया। तो ये तीन बेसिक, अ, मैकेनिक्स हैं, अ, विंड इरोजन में, initiation of movement, transportation and deposition. कुछ इस, इस वाले फिगर में आप देख सकते हैं, अ, यहाँ पर जैसे छोटे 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 पार्टिकल्स आप देखिए यहाँ पर हैं और ये ड्यू टू वेलोसिटी ये यहाँ पर इनिशिएट कर रहे हैं, जस्ट मूवमेंट स्टार्ट कर रहे हैं और आंधी के साथ साथ फिर आगे बढ़ रहे हैं, that is transportation. और ये कुछ पार्टिकल सरफेस टू सरफेस he move करते हैं, कुछ पार्टिकल जंप करके मूव करते हैं, कुछ पार्टिकल सस्पेंशन में आ जाते हैं, ये देखिए। और तीनों ही प्रकार के पार्टिकल जब जो फोर्स है एयर का जब धीरे-धीरे कम पड़ने लगता है तो ये तीनों ही पार्टिकल कहीं पर डिपॉजिट होते हैं, अलग-अलग जगहों पर भी हो सकते हैं, एक ही जगह पर हो सकते हैं। तो ये जब यहाँ डिपॉजिट होते हैं तो वो डिपॉजिशन कहलाता है, ठीक है। तो ये तीन मैकेनिक्स जो इन्वॉल्व है उसमें ये है कि पहले इनिशिएट होगा, फिर ट्रांसपोर्टेशन, then deposit. तो अगर हम एक एक करके देखें इनको, तो इनिशिएशन ऑफ मूवमेंट जो है वो क्रिएट होता है टर्बुलेंस या विंड के डिस्टर्बेंस के कारण, और वो वेलोसिटी, वो स्पीड जहाँ पर पार्टिकल सरफेस से टूट के, सरफेस से डिटैच होके मूव करना स्टार्ट करता है, उस पर्टिकुलर वेलोसिटी को हम थ्रेशोल्ड वेलोसिटी कहते हैं, ठीक है, उसको हम थ्रेशोल्ड वेलोसिटी कहते हैं। और जैसा कि पूरे किसी पर्टिकुलर एरिया में सभी सॉइल एक ही फोर्स से, यूनिफॉर्म फोर्स से नहीं बंधे होते हैं, यूनिफॉर्म मॉइस्चर नहीं होता है, यूनिफॉर्म क्रॉप कंडीशन नहीं होती है, uniform binding, bounding, binding force नहीं होता है। तो ऐसे केसेस में जो हमारी रेंज ऑफ वेलोसिटी है वो फील्ड के ऊपर ब्लो करती है। तो इसके कारण जो डिटैचमेंट, जो थ्रेशोल्ड वेलोसिटी है, आपको ये समझना पड़ेगा कि जो थ्रेशोल्ड वेलोसिटी है वो हर एक पार्टिकल के लिए अलग-अलग होगी। That means there is no single value of threshold velocity, it is a range of threshold velocity. Okay, now threshold velocity और सॉइल का डिटैचमेंट या इनिशिएशन ऑफ मूवमेंट डिपेंड करता है सॉइल के टाइप पे, सॉइल की रफनेस पे, क्रॉप लगी है या नहीं लगी है, स्टबल्स हैं या नहीं है, और क्रॉप की मॉइस्चर सॉरी सॉइल की मॉइस्चर कंडीशन पे। अगर मॉइस्चर ज़्यादा होगा तो बाइंडिंग ज़्यादा होगी, कोहेसिव फोर्स ज़्यादा होगा। और वही चीज़ अगर हम बात करें कि अगर हमारे पास मॉइस्चर कम है तो बाइंडिंग फोर्स कम होगा, ससेप्टेबल ज़्यादा होगा Wind Erosion के लिए। इसी प्रकार से हम आगे बढ़ें, ट्रांसपोर्टेशन को हम समझना चाहें तो ट्रांसपोर्टेशन में जैसा आप पिछली स्लाइड में देखा, ट्रांसपोर्टेशन मीन्स जब सॉइल पार्टिकल सरफेस को छोड़ चुके हैं और हवा की वेलोसिटी के साथ, विंड की वेलोसिटी के साथ आगे जब मूव करते हैं तो वो ट्रांसपोर्टेशन कहलाता है। तो आप कुछ इस तरह देखिए, ये यूनिफॉर्म वेलोसिटी है या कांस्टेंट वेलोसिटी ऑफ विंड है, लेकिन बीच में ये इस ऑब्जेक्ट के कारण यहाँ पर कहाँ, जस्ट मिनट, ये देखिए यहाँ पर टर्बुलेंस क्रिएट हो रहा है और ये टर्बुलेंस जो है ये डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, जिसके कारण इस पर्टिकुलर सरफेस पे सॉइल डिटैचमेंट बढ़ जाता है। साथ ही साथ इस डिस्टर्बेंस के कारण जो सॉइल पार्टिकल्स हैं वो मूव करते हैं। आप देखिए यहाँ पर सरफेस के ऑब्जेक्ट के साइड से यहाँ पर इस वाले फिगर में विंड वेलोसिटी कांस्टेंट है, लेकिन ये small projection into surface into surface creates this turbulence and due to this erosion, wind erosion starts. Okay, any kind of like this. If it is not necessary the projection, <clears throat> ये ज़रूरी नहीं है कि जो प्रोजेक्शन है वो विंड के अपोजिट ही हो, अगर विंड के डायरेक्शन में भी होगा, यहाँ पर देखिए, तो भी यहाँ पर टर्बुलेंस क्रिएट होगा और Wind Erosion की संभावना बढ़ जाती है। तो जैसे ये बताया गया है यहाँ पर कि जो सॉइल इस तरीके से ट्रांसपोर्टेशन में जो वेलोसिटी के साथ जो सॉइल मूव्ड होते हैं, वो सॉइल इधर से उधर जो ट्रांसफ़र होती है वो लगभग क्यूब, ये देखिए एक्सिस विंड के क्यूब के ब-, के अमाउंट में ये सॉइल डिस्टर्ब होती है।
Now deposition, जहाँ पर सॉइल जमा हो रही है, डिपोजिशन वहाँ पर आता है जहाँ पर जिस फोर्स के जिस फोर्स के तहत हवा बह रही है और वो सॉइल को ले जा रही है, पर्टिकुलर डिस्टेंस पे जाके वो हवा का दबाव कम होने लगता है, उसमें सॉइल पार्टिकल को होल्ड करने की क्षमता नहीं रह जा, रह जाती है, या ऐसा कह लीजिए कि गुरुत्वाकर्षण बल इतना अधिक हो जाता है कि सॉइल पार्टिकल नीचे गिर जाते हैं। तो ऐसी कंडीशन में डिपोजिशन होता है। साथ ही साथ ग्रेविटेशनल फोर्स के साथ ही साथ अगर ग्रेविटेशनल फोर्स अधिक हो रहा है तो सॉइल पार्टिकल गिरेंगे। साथ ही साथ जब विंड फ्लो आगे बढ़ रहा है तो कहीं-कहीं पर वेजिटेशन कवर के कारण या कुछ बीच में डिप्रेशन या डिचेस के कारण या कुछ बैरियर्स लगे होंगे, पेड़, पेड़ लगे होंगे, पौधे लगे होंगे, तो उनसे स्ट्राइक होती है विंड, और उस स्ट्राइकिंग के कारण उसकी वेलोसिटी कम हो जाती है और उस वेलोसिटी कम होने का जो सॉइल पार्टिकल कैरी कर रही थी विंड, वो वहाँ पर डिपॉजिट हो जाते हैं। तो not only गुरुत्व, सिर्फ गुरुत्वाकर्षण बल ही नहीं, ग्रेविटेशनल फोर्स ही नहीं, अगर सरफेस पे वेजिटेशन, डिचेस, अगर कुछ फिजिकल बैरियर अवेलेबल हैं तो वहाँ पर भी सॉइल पार्टिकल्स जो हैं वो ड्रॉप हो जाते हैं। तो मेनली इस प्रोसेस में आप देखेंगे तो तीन स्टेजेस होती हैं, अलग-अलग साइज़ के पार्टिकल मूव करते हैं। पहला जो सबसे बड़े पार्टिकल मूव करते हैं वो क्रीप कहलाते हैं, या जो प्रोसेस है वो क्रीपिंग कहलाती है, फिर साल्टेशन एंड then suspension. तो बेसिक अंतर क्या है इनमें कि क्रीपिंग मीन्स ये ऐसे पार्टिकल्स को इन्वॉल्व करती है, ये ऐसे पार्टिकल से डील करती है जिसके पार्टिकल साइज कंपैरेटिवली लार्जर है। आप यहाँ देख सकते हैं इन पार्टिकल्स, ये पार्टिकल्स काफ़ी लार्जर साइज में, इतने लार्जर हैं कि विंड इनको हवा में नहीं उठा सकती है, सिर्फ विंड की फोर्स इनको सरफेस टू सरफेस he travel करने देती है। तो जब ये सरफेस से सरफेस ट्रैवल करते हैं लुढ़कते हुए, ठीक है, या एक दूसरे की टकराहट से एक दूसरे को आके करते हैं, तो ये सरफेस क्रीप या क्रीपिंग कहलाता है। यही यही पार्टिकल जब आगे चलते हैं तो इनकी बार-बार इम्पैक्ट के कारण, बार-बार घिसने के कारण इनका साइज छोटा होता जाता है, तो ये पार्टिकल्स आगे जाके जंप करना स्टार्ट करते हैं।
जब ये जंप करते हैं तो कुछ पार्टिकल जंप करके आगे बढ़ते हैं, ये देखिए, और साथ ही साथ इनके जंप से वापस लैंड सरफेस पे आने से जो इम्पैक्ट होता है उससे कुछ एक पार्टिकल टूट जाते हैं और वो पार्टिकल दो भागों में विभक्त हो जाते हैं। तो इसका मतलब यह है कि जो दो पार्ट, एक पार्टिकल जब दो भागों में कन्वर्ट हो गया तो वो हल्का हो गया और वो इस तरह से जंप की टेंडेंसी में आगे बढ़ने लगते हैं। साथ ही साथ विंड वेलोसिटी से न सिर्फ बड़े पार्टिकल्स ही डिटैच होते हैं, कभी-कभी छोटे पार्टिकल्स भी डिटैच होते हैं और वो डायरेक्टली इस प्रोसेस में भाग ले लेते हैं। अब सस्पेंशन, बहुत माइन्यूट और बहुत छोटे पार्टिकल्स जो हवा के साथ उड़ सकते हैं, हवा के साथ बह सकते हैं। इनकी क्रीप और साल्टेशन में तो पार्टिकल्स का वजन इतना था कि ये हवा के साथ उड़ नहीं सकते हैं, लेकिन काफ़ी फाइन पार्टिकल, माइन्यूट पार्टिकल जो इसके इम्पैक्ट से क्रिएट होते हैं या इनकी रफनेस से जो बार-बार इम्पैक्ट, जो छोटे-छोटे पार्टिकल घिसते जा रहे हैं हवा में, वो वापस डिपॉजिट नहीं हो पाते हैं, हवा के वेग के कारण वो वापस उड़ते हैं और ये विंड के साथ आगे बढ़ते हैं। तो ऐसे जो फाइन पार्टिकल हैं वो सस्पेंडेड पार्टिकल्स कहलाते हैं, जो हवा में रहते हैं। तो ये तीन प्रोसेस है, क्रीपिंग, साल्टेशन एंड सस्पेंशन। तो एक एक करके समझते हैं। सरफेस क्रीप, क्रीपिंग प्रोसेस, इसमें पार्टिकल की जो साइज है वो लगभग पॉइंट फाइव से वन एम एम की होती है। जैसा मैं बता रहा था कि इस ऐसी क्रीप, ये वाले पार्टिकल्स, ये बड़े पार्टिकल्स, ये ऐसे समय जब सॉइल पार्टिकल डिटैच होता है तो डिटैच होने के बाद या जो पार्टिकल्स ऑलरेडी फील्ड पर हैं, टिलेज प्रैक्टिसेस से आ चुके हैं या किसी और रीज़न से हैं वहाँ पर, तो विंड के साथ वो ब्लो होते हैं, विंड के साथ वो आगे बढ़ते हैं। That means detach, एक स्थान से दूसरे स्थान की तरफ चलते हैं। तो ये पार्टिकल्स इतने, आ, इनमें फोर्स इतना होता, इतना कम होता है कि ये हवा से आगे बढ़ चुके होते हैं, लेकिन हवा में इतना फोर्स नहीं होता है कि ये इनको उड़ा सकें। तो इसलिए ये एक कंडीशन है। और साथ ही साथ ये पार्टिकल आगे बढ़ना तब जब रुकते हैं तब विंड की वेलोसिटी या तो कम हो जाए या फिजिकल बैरियर आ जाए या कोई वेजिटेशन या फरो बीच में कहीं पर, अगर मान लीजिए यहाँ पे डिच है तो ये पार्टिकल्स चलते चलते यहाँ ड्रॉप हो जाएँगे। ठीक है, तो ऐसे केसेस में इसे कहते हैं सरफेस क्रीप। साल्टेशन, साल्टेशन में जो पार्टिकल साइज है वो आपकी पॉइंट वन से पॉइंट फाइव एम एम रहती है और इसमें जो बड़े जो पार्टिकल्स हैं वो छोटी-छोटी डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं एयर के साथ और आगे बढ़ते जाते हैं।
पार्टिकल साइज देखिए, पहले इसके पहले हमने देखा था कि पार्टिकल साइज 0.5 से 1 एम एम थी, यहाँ पर पार्टिकल साइज 0.1 से 0.5 एम एम है, ठीक है। मतलब इसमें पार्टिकल साइज थोड़ा और कम हो चुकी है। Now suspension, जिसमें पार्टिकल साइज 0.1 या उससे बहुत कम होती है, लेस देन 0.1 टू एम एम। और इसमें जब विंड वेलोसिटी या विंड विंड अटैक करता है किसी लैंड सरफेस पे, तो जो बहुत फाइन पार्टिकल्स होते हैं लेस देन 0.1 एम एम, वो हवा में डायरेक्ट ऐसे उड़ जाते हैं और ये काफ़ी लार्जर डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं हवा में। और जहाँ पर हवा कम हो जाती है या कोई बैरियर आता है, जहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स अधिक होता है, वहाँ पर ये ड्रॉप हो जाते हैं, डिपॉजिट हो जाते हैं। तो ये तीनों आपको इस तरह समझना पड़ेगा कि जो तीन प्रोसेस, जो जिस तीन तरह के पार्टिकल मूव करते हैं, पहला जो बड़े पार्टिकल हैं वो सरफेस क्रीप, दूसरे जो ऐसे पार्टिकल हैं जो जंप ट्रैवल कर, जो जंप करके ट्रैवल करते हैं वो कहलाते हैं आपके साल्टेशन, और साथ ही साथ ऐसे पार्टिकल्स जो सस्पेंडेड रहते हैं, हवा में मिले हुए रहते हैं, वो आगे बढ़ते जाते हैं, वो कहलाते हैं सस्पेंशन, सस्पेंडेड पार्टिकल्स। अब विंड को अफेक्ट करने वाले जो कारक हैं उनमें से मुख्य तौर पर मौसम आता है, क्लाइमेट। क्लाइमेट कई फैक्टर्स का, आ, कई फैक्टर्स को डील करता है, कई जैसे कि प्रेसिपिटेशन, जैसे वर्षा, ह्यूमिडिटी और साथ ही साथ टेम्परेचर। ह्यूमिडिटी मतलब आर्द्रता। तो इसमें साथ ही साथ प्रेसिपिटेशन, ह्यूमिड, आर्द्रता और तापमान, ये तीनों प्रभाव किस तरह से प्रभावित करते हैं, इन तीनों के प्रभाव से जो सॉइल की, लैंड सरफेस की, ज़मीन की मॉइस्चर है वो मेंटेन होता है। अगर टेम्परेचर अधिक है तो मॉइस्चर कम होगा, प्रेसिपिटेशन अधिक हो रहा है तो मॉइस्चर अधिक होगा, ठीक है। तो इस तरह से ये कहीं ना कहीं सॉइल कंडीशन पे, मिट्टी की कंडीशन पे प्रभाव डालते हैं। और यदि सॉइल मॉइस्चर अधिक होगा तो वो विंड एरोजन के लिए लेस ससेप्टेबल होगी, वहाँ पर विंड एरोजन की संभावनाएँ बहुत कम हो जाएँगी। साथ ही साथ कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस, कुछ कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस जैसे कहीं पर किसी जगह पर अधिक विंड एरोजन होता है, वहाँ पर आपने कुछ कंजर्वेशन प्रैक्टिसेस कर दी हैं, बैरियर्स लगा दिए हैं, प्लांटेशन किया हुआ है, तो वहाँ पर ऐसी संभावनाएँ कम होंगी। वनस्पत अगर कोई फील्ड ओपन है जहाँ पर खेती नहीं हो रही है, सिर्फ टिलेज करके छोड़ दिया है या सूखी पड़ी हुई है, फील्ड खाली पड़ा हुआ है, बैरन है, तो वहाँ पर Wind erosion की संभावनाएँ अधिक हो जाएंगी। साथ ही साथ अधिक वर्षा वाले क्षेत्र जहाँ पर पानी अधिक गिरता है, तो इसका मतलब ये हुआ जहाँ पानी अधिक गिरता है तो वहाँ पर जो मॉइस्चर है सॉइल में वो मेंटेन रहेगा, वो कम रहेगा। या कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर पानी अधिक गिरता है लेकिन जो जब ड्राई सीजन आता है तो मॉइस्चर ख़त्म हो जाता है, तो ऐसे केसेस में वहाँ पर Wind erosion की संभावनाएं अधिक होती हैं। साथ ही साथ जो लो रेनफॉल एरिया है जहाँ पर पानी वर्षा ही 600 mm से कम होती है, तो वहाँ वर्षा 600 mm से कम हो रही है, अर्थात इसका मतलब ये हुआ कि आपका जो बिना पानी के जो मंथ हैं, जो सूखे हैं, वो अधिक रहेंगे वहाँ पर, तो ऐसी जगह पर Wind erosion की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं। और Wind erosion की संभावनाएं अधिक यहाँ भी हो जाती हैं जहाँ पर इस जो विंड स्पीड, जो प्रोपोर्शनल स्पीड है वो सिक्स मीटर पर सेकेंड से अधिक हो, तो ऐसे केसेस में विंड की संभावना बढ़ जाती है। इसी प्रक-, इसी प्रकार से हम सॉइल टेक्सचर की बात करें तो सैंडी लोम, जिसमें अधिकतर जो सॉइल पार्टिकल साइज होते हैं हंड्रेड से हंड्रेड, सॉरी दस से सौ माइक्रोन के बीच में होते हैं, तो ये बहुत फाइन पार्टिकल हैं। It means कि अगर प्रॉपर बाइंडिंग और कोहेसिव फोर्सेस नहीं हैं तो ये ज़्यादा ससेप्टेबल हैं, ज़्यादा संभावनाएं हैं ऐसी मिट्टी में Wind erosion होने की। वही अगर हम क्लेई सॉइल की बात करें तो इस क्लेई सॉइल में भी फाइन पार्टिकल अधिक होते हैं, लेकिन इनका जो स्ट्रक्चर होता है काफ़ी स्ट्रांग होता है और ये नेचर थोड़े से पानी या पानी के कारण इनमें स्टिकनेस ज़्यादा होती है, तो ये इरोजन के लिए के अगेंस्ट मतलब Wind erosion के लिए ज़्यादा ससेप्टेबल नहीं होते हैं। यहाँ क्लेई सॉइल में with proper moisture content, proper moisture के साथ क्लेई सॉइल कम रजिस्ट, कम ससेप्टेबल होती है Wind erosion के लिए, ज़्यादा रजिस्ट करती है। ठीक है। Coarse sand, coarse sand soil या ग्रेवल जहाँ पर ज़्यादा है, ऐसी सॉइल भी Wind erosion के लिए लेस ससेप्टेबल होती है, संभावनाएं कम होती हैं Wind erosion. क्यों? क्योंकि कोरस सैंड या ग्रेवल होने के कारण इनके जो पार्टिकल साइज है वो बड़ी होती हैं, और बड़ी पार्टिकल, बड़ी पार्टिकल साइज होगी तो जैसा मैंने बताया कि विंड के फोर्स में इतना फोर्स नहीं होता है कि ग्रेवल्स को वो लिफ्ट कर सके या अपने साथ आगे ले जा सके, तो कहीं ना कहीं ग्रेवल सॉइल भी लेस ससेप्टेबल होती है। जनरली जो देखा जाता है कि Wind erosion के लिए जो सबसे ज़्यादा पार्टिकल साइज इन्वॉल्व होती है या सबसे ज़्यादा संभावना जिसकी होती है, जिस सॉइल में 80 माइक्रॉन्स के आसपास के पार्टिकल्स ज़्यादा हों। फिर अगला आता है कि सॉइल की जो कंडीशन है, सॉइल रफ है कि स्टोनी है, या उसके ऊपर जो सतह है काफ़ी हार्ड कर दी गई है या उसको किसी चीज़ से दबा दिया गया, तो ऐसी मिट्टी का जब कवर कर दिया जाता है तो वहाँ पर भी विंड की इरोजन की संभावनाएँ कम हो जाती हैं। खास करके अगर आप देखें टिलेज में, टिलेज करने के बाद सरफेस रफ हो जाती है, तो ऐसी केसेस में Wind Erosion की संभावना बढ़ती हैं। तो इसलिए टिलेज करके फील्ड्स को ज़्यादा दिन के लिए, या खास करके जब ऐसा मौसम हो जब हवाएँ ज़्यादा चलती हों, तो ऐस, तो टिलेज करके फील्ड को नहीं छोड़ना चाहिए। डायरेक्शन ऑफ टिलेज पे भी फ़र्क पड़ता है। आपने अक्रॉस the wind tillage किया हुआ है या along the wind. Across the wind अगर टिलेज किया हुआ है, मतलब जिस तरह, जिस तरफ हवाएँ चलती हैं आपने उसके क्रॉस में टिलेज किया हुआ है, तो सॉइल पार्टिकल्स के मूवमेंट की संभावना, अ, कम हो जाती है। वहीं यदि आपने जिस डायरेक्शन में विंड आ रही है उसी डायरेक्शन में अगर आपने टिलेज किया है तो सॉइल मूवमेंट की संभावनाएँ अधिक हो जाती हैं। और सॉइल मॉइस्चर के बारे में हम पहले ही डिस्कस कर सक चुके हैं कि ये कोहेसिवनेस बढ़ाता है, अ, कुछ सॉइल टाइप्स में। तो सॉइल मॉइस्चर प्रॉपर होने पे या अधिक होने पर Wind Erosion की संभावनाएँ कम हो जाती हैं। इसी प्रकार से हम अगर देखें विंड की जो डायरेक्शन है वो कैसे, आइए तो चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। हम Wind Erosion पे बात कर रहे थे, तो Wind Erosion के दो और फॉर्म हैं, इनको आप समझ लीजिए। एक होता है एब्रेजन, दूसरा डिफ्लेशन। तो एब्रेजन में क्या है कि जो विंड है, और विंड सिर्फ अकेले हवा के साथ ही नहीं होती है, विंड में एयरबोर्न पार्टिकल्स भी होते हैं। जो पार्टिकल सस्पेंडेड होते हैं वो पार्टिकल्स उनके साथ मूव कर रहे होते हैं। तो होता यह है कि जब एयर स्ट्राइक करती है किसी ऑब्जेक्ट पे या किसी ऐसे एरिया पे, जस्ट मिनट, यस, ये देखिए, अगर एयर स्ट्राइक कर रही है इस एरिया पे या चट्टान मान लीजिए, तो इसके साथ जो सस्पेंडेड पार्टिकल हैं, जो एयरबोर्न पार्टिकल हैं, वो स्ट्राइक करते हैं। और इससे स्ट्राइकिंग के कारण क्या होता है कि ये जो एरिया है वो कटने लगता है या घिसने लगता है। तो इस घिसावट के, ये घिसावट क्यों हुई? क्योंकि एयरबोर्न पार्टिकल विंड विंड के साथ इस पे टकराए और धीरे-धीरे इसको होने में कई सौ स-, अ, कई वर्ष लग जाते हैं, कई सौ साल लग जाते हैं। तो इस तरह से ये इस एरिया को इसने स्ट्राइक किया और इसको इरोड किया। तो इस तरह से इरोड करते करते कुछ इस तरह से चट्टान का शेप हो जाता है, या जो भी आपका एरिया है उस तरह शेप हो जाता है, जिसके कारण फिर एयर यहाँ पे मूव या स्वर्लिंग करने लगती है, घूमने लगती है और टर्बुलेंस क्रिएट होता है, जो एक मेजर रीज़न है Wind Erosion का। एक दूसरा प्रकार ये है विंड एरोजन का। यहाँ पर जो विंड है वो सॉइल पार्टिकल्स को, जो फाइन पार्टिकल्स हैं उनको मूव करती है, और धीरे-धीरे जब टॉप सॉइल मूव हो जाती है तो फिर क्योंकि विंड की इतनी, इतना फोर्स है नहीं कि वो बड़े-बड़े ग्रेवल्स को मूव कर सके, तो वो जो इन छोटे-छोटे ग्रेवल्स के बीच में भी जो सॉइल है उसको भी मूव करने लगती है, और at the end of process आपकी जो फील्ड है वो पूरी तरह से फाइन पार्टिकल से रिमूव हो जाती है। मतलब वहाँ कोई भी फाइन पार्टिकल और लाइट पार्टिकल नहीं बचता है, सिर्फ बड़े-बड़े बोल्डर्स इस तरह से जो दिख रहे हैं आपको इस तरह रह जाते हैं। तो ये दो फॉर्म आपको विंड के ये बताता है कि एक विंड एरोजन जो होता है जो एयरबोर्न पार्टिकल के थ्रू किसी एरिया को इरोड कर देता है, किसी एरिया को विंड एरोजन क्रिएट करता है, और दूसरा जब विंड सॉइल पार्टिकल्स को, फाइन पार्टिकल्स को मूव करती है। तो ये दोनों में डिफरेंस है एब्रेजन और डिफ्लेशन में। डिफ्लेशन मीन्स जहाँ एयर पार्टिकल्स को उड़ा के ले जाती है, और एब्राजन जहाँ सस्पेंडेड पार्टिकल्स के द्वारा जो बैरियर्स हैं उनका घिसाव होता है। तो ये दो टाइप से, दो प्रकार के विंड एरोजन हैं। अच्छा, इसके बाद फिर जनरली आपने देखा होगा और सुना भी होगा कि रेत के टीले, जहाँ पर सैंड अधिक होता है, जहाँ पर रेतीली ज़मीन अधिक होती है, या जहाँ मरुस्थल होते हैं, खास करके सहारा डेजर्ट आप देख लीजिए, हमारे यहाँ रेगिस्तान देख लीजिए, तो इस जगह पर होते ये है कि सैंड अधिक होती है, और जब हवाएं चलती हैं, आंधियाँ चलती हैं, तो इन हवाओं के द्वारा सैंड एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करती है, एक जगह से दूसरी जगह स्थानांतरित हो रही है, और जब ये हवाएं कम हो जाती हैं तो वो जो सैंड हवा के साथ मूव की थी, जो हवा के साथ आगे बढ़ी थी, वो कहीं ना कहीं जाके इकट्ठा हो जाती हैं। तो इकट्ठा होने पर एक टीले का शेप लेती हैं। ठीक है, आप इसको कुछ इस तरह समझ लीजिए कि हवाएं चल रही हैं, ठीक है, ये इस तरह से हवाएं चल रही हैं और सडनली बीच में कोई बैरियर आ जाता है। बैरियर आने से क्या होगा, फिजिकल बैरियर आने से, ये फिजिकल बैरियर कुछ भी हो सकते हैं, या तो माउंटेन हो सकता है, या क्रॉप्स हो सकती हैं, या ट्रीज हो सकते हैं। इनसे विंड टकराने के बाद विंड की वेलोसिटी कम होगी। विंड वेलोसिटी कम होने से जो पार्टिकल्स इसमें सस्पेंड कर रहे थे वो गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ग्रेविटेशनल बल के कारण यहाँ इकट्ठे हो जाते हैं, और इनके इकट्ठा होने का शेप कुछ इस तरह से होता है, टीले टाइप से, टीले के प्रकार का। तो ये कहलाते हैं सैंड ड्यून। अब विंड वेलोसिटी के हिसाब से और सॉइल के हिसाब, कहना चाहिए कि विंड वेलोसिटी के हिसाब से, उनकी इंटेंसिटी के हिसाब से ये जो टीले हैं, रेत के टीले, ये अलग-अलग प्रकार के बनते हैं और जनरली इनको इनके शेप के आधार पे ही समझा जा सकता है कि ये किस टाइप के टीले हैं। और ये टीले बनना ही आपको शो करते हैं कि विंड इरोजन में कितना सॉइल एक मूव हुआ है। तो सैंड डून, सैंड ड्यून्स जो रेत के टीले हैं, सैंड ड्यून्स इनको कहा जाता है। तो इनके प्रकार देखिए, transverse, linear, longitudinal, star, barchan and parabolic. ये कुछ एक प्रकार है जो रेत के टीले के बनने के हैं। इस शेप में आप इस तरह समझ सकते हैं। टाइप्स ऑफ सैंड ड्यून, ये देखिए बरकान, जहां पर विंड की डायरेक्शन इस तरफ है और ये देखिए, ये आप शेप देख रहे होंगे, यहाँ पर कुछ इस तरह से शेप बना हुआ है, ठीक। तो ये दो हॉर्न कहलाते हैं, ये दो, और ये पीछे विंड की डायरेक्शन पे ये जो बना हुआ है, ठीक। तो आप कुछ इस तरह समझिए कि जब विंड डायरेक्शन, जब कुछ इस तरह से विंड की डायरेक्शन ऐसे है, ठीक है, तो सॉइल पार्टिकल्स जो हैं वो यहाँ से उठ के ऐसे मूव करते हैं। ये देखिए यहाँ पर ऊपर की तरफ चले जाते हैं यहाँ। अब डिप्रेशन के कारण कुछ एक जो विंड वेलोसिटी है नीचे से फ्लो होती है और जिसके कारण ये दोनों हॉर्न जनरेट होते हैं। तो इस टाइप के शेप को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं बरखान ड्यून की तरह। इसी तरह फील्ड में लीनियर ड्यून्स, ये देखिए लंबी लाइंस बनी हुई हैं, ये कुछ इस टाइप से जो सीधे-सीधे टीले बनते हैं और ये टीले डिपॉजिशन के कारण बनते हैं, तो इनको आप लीनियर ड्यून्स कह सकते हैं। ट्रांसवर्स जब across the, across the wind अगर टिलेज ऑपरेशन जैसे किया जाता है, डिचेज और रिजेस बने हुए होते हैं, कुछ इस टाइप से जब मिट्टी एक जगह इकट्ठी होती है और उनमें ये आप देख रहे हैं कि कुछ इस तरह से जिगजैग मोशन में ये आगे बढ़ रहे हैं, तो ये ट्रांसवर्स कहलाते हैं। पैराबोलिक खास, पैराबोलिक खास करके ऐसी जगहों पर होता है जहाँ पे समुद्र से आने वाले, जनरली समुद्र के किनारे भी आपने देखा होगा रेतीली मिट्टी अधिक होती है, तो समुद्र से आने वाली हवाएं इस तरह के, अ, टीले क्रिएट करती हैं। तो आप देखेंगे कि इन दोनों में काफ़ी समानताएं हैं, ठीक है, बस अंतर इन दोनों में ये है बरकान और, अ, पैराबोलिक में कि जो विंड की डायरेक्शन है, यहाँ देखिए विंड की डायरेक्शन इस तरफ से है और जो हॉर्न बन रहे हैं वो इसके अलोंग the direction बन रहे हैं, और जबकि पैराबोलिक में अगेंस्ट the direction horn बन रहे हैं, ठीक है। तो इसमें विंड की डायरेक्शन ये है और बरखान में रिवर्स। तो मोर और लेस जो शेप है वो सिमिलर रहते हैं, लेकिन दोनों में सिर्फ विंड डायरेक्शन का अंतर है। वहीं पर आप देखिए जब मल्टी डायरेक्शनल विंड होती है, चारों तरफ से जब हवाएँ चलती हैं, तो उसके कारण कहीं-कहीं पर रेत, जो रेतीली ज़मीन है वो सॉइल लॉस करती है, लेकिन वो टीला चारों तरफ से एक तरफ बीच में से उठने लगता है, क्योंकि जितनी सैंड डिपॉजिट हो रही है वो सेंटर में डिपॉजिट हो रही है और साइड में आप देखेंगे कि एक माउंटेन या एक फेस, एक सरफेस बनता है। तो इस तरह से ये एक स्टार का शेप लेता है और ऐसे इसको हम आ, स्टार ड्यून्स कहते हैं। तो बरखान ड्यून की बात कर रहे थे हम। आप इसको इस तरह समझ सकते हैं कि ये कुछ चंद्रमा के, चंद्रमा जैसा आधा हाफ मून स्ट्रक्चर होता है, वो कुछ इस तरह से होता है, जहाँ पर एयर की फ्लो, ये विंड वेलोसिटी है, डिपोजिशन धीरे धीरे वो बढ़ता जाता है और कर, बढ़ते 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 ये कुछ इस तरह का शेप लेता है। फिर जो पार्टिकल्स हैं या एयर है यहाँ डिप्रेशन के कारण यहाँ ऐसे आगे बढ़ती है। तो अब इस शेप के कारण क्या होता है कि ये जब विंड इधर आगे बढ़ती है लैंड सरफेस से होते हुए, तो ये डिपॉजिट इधर होती जाती है। तो ये कुछ इस तरह आप समझ, कुछ इस तरह आप देखिए कि ये जो दो हॉर्न स्ट्रक्चर्स दिख रहे हैं ये हॉर्न कहलाते हैं और बाकी ये आपका टीला हो गया। तो इस तरह से इस तरह का जो शेप बनता है वो कहलाता है आपका बरखान ड्यून्स। जनरली आप डेजर्ट एरिया में, मरुस्थल एरिया में देखेंगे तो इनकी जो हाइट है वो लगभग 9 से 30 मीटर तक हो सकती है और जबकि इसकी जो चौड़ाई है वो साढ़े तीन सौ मीटर तक की हो सकती है। पैराबोलिक, जिससे मैं बता रहा था कि इनमें सिर्फ डायरेक्शन का फ़र्क होता है। पहले वाले में आपने देखा कि जो फेस है, आप यहाँ पर फिर से मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये देखिए, इसको हम स्लिप फेस कहते हैं। इस तरफ के स्ट्रक्चर को हम स्लिप फेस कहते हैं, ये, और ये आपका फेस कहलाता है, ठीक है। तो विंड फेस, विंड फेस की डायरेक्शन में ही आप देखिए दूसरे वाले फिगर को, ये यहाँ पर पैराबोलिक ड्यून में पर्टिकुलरली जो समुद्री हवाएँ हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो सैंड ड्यून्स है वो सिर्फ रेगिस्तान में ही बने, जहाँ पर भी रेत की अधिकता होगी, सैंड सॉइल्स की अधिकता, सॉइल की अधिकता होगी, वहाँ पर ये ऐसे ड्यून्स बनने के चांसेस होते हैं। तो समुद्र के किनारे जैसे रेत अधिक रहती है और विंड वेलोसिटी आपने देखा, फील किया होगा कि इस तरह से अगर कंटिन्यूस हवा आ रही है, विंड आ रही है, तो ये कहीं ना कहीं एक डिप्रेशन क्रिएट करते हैं, एक स्लिप फेस क्रिएट करते हैं और ये जस्ट बरकान डैम की, बरकान ड्यून की तरह ही शेप लेता है। ठीक है, तो ये खास करके कोस्टल एरिया में बहुत पॉपुलर होते हैं ये, और इन दोनों में अंतर यही है कि इनका विंड डायरेक्शन एक दूसरे से रिवर्स होता है। Star dune, star dune multi direction wind के कारण बनते हैं। जब दो तीन डायरेक्शन से एक साथ विंड आती है तो मिट्टी का जो बहाव है, मिट्टी का जो मिट्टी उड़ते हुए एक तरफ बढ़ती है और डिपॉजिट टॉप पे जाकर होने लगती है। टॉप पे मीन्स धीरे धीरे जब मिट्टी इकट्ठा होने लगती है तो उसका सेंटर जो है धीरे धीरे उठने लगता है और तीन, चार या दो जैसा जितने भी फेसेस हो उतने स्लिप फेस इसके बनते हैं। तो जब एक से ज़्यादा स्लिप फेस होंगे या दो से ज़्यादा स्लिप फेस होंगे तो ऐसे स्ट्रक्चर्स को हम स्टार ड्यून कहते हैं। और इनकी हाइट सौ सौ डेढ़ सौ मीटर से लेके पाँच सौ मीटर तक हो सकती है। तो ये जब मल्टी डायरेक्शन के कारण जो ड्यून्स बनते हैं पिरामिडल शेप में, वो स्टार ड्यून कहलाते हैं। फिर transverse dune and longitudinal dune, सिर्फ डायरेक्शन ये देखिए, जब एक मेन विंड के साथ कुछ मल्टीपल विंड्स ये मेन विंड क्रिएट करती है और जहां पर विंड कमजोर पड़ती है वहां पर डिपोजिशन आने लगता है, तो ये आपका ट्रांसवर्स ड्यून कहलाता है। और पर्टिकुलरली ये स्ट्रांग विंड एक ही डायरेक्शन में जब चलती है तो उसके कारण होता है। वहीं हम अगर लॉन्गिट्यूडनल ड्यून की बात करें तो दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है, या आप कह लीजिए कि दोनों एक दूसरे के अक्रॉस है। तो लॉन्गिट्यूडनल ड्यून तब क्रिएट होता है जब एक विंड, जो मेन विंड है वो हाई वेलोसिटी से है और कुछ मल-, कुछ बैरियर्स के कारण या किसी और, अ, फिजिकल बैरियर्स या कुछ डायरेक्शन के कारण दूसरी विंड्स जो हैं वो मेन विंड के साथ क्रिएट होके Along the, along the you can say ridges और अलोंग the ditches ये लॉन्गिट्यूडनल ड्यून्स को क्रिएट करती हैं। तो इस त-, अ, सभी प्रकार के विंड एरोजन्स को कंट्रोल करने के जो तरीके हैं वो मुख्यतः तीन प्रकार से हैं, वेजिटेटिव मेजर्स, टिलेज मेजर्स और मैकेनिकल मेजर्स। वेजिटेटिव मेजर्स में जहां हम प्लांटेशन की बात करते हैं और लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के लिए, तो उनको टेम्परेरी और परमानेंट मेजर्स के हिसाब से डिवाइड किया गया है। टिलेज प्रैक्टिसेस में विंड एरोजन को रोकने के लिए प्राइमरी टिलेज, सेकेंडरी टिलेज या स्टबल्स फील्ड में छोड़ देना है या कुछ अलग टाइप से, अ, क्रॉपिंग करनी है, जैसे स्ट्रिप फार्मिंग है या स्ट्रिप टिलेज है, तो इनसे भी विंड को, विंड एरोजन को कंट्रोल किया जा सकता है। विंड एरोजन को या सॉइल मूवमेंट को कम, अ, कंट्रोल किया जा सकता है। अ, या अगर परमानेंट सॉल्यूशन देना चाहते हैं तो मैकेनिकल मेजर्स में किसी पर्टिकुलर ओरिएंटेशन या पर्टिकुलर डायरेक्शन की तरफ कुछ विंड लगाए जाएं, कुछ शेल्टर बेड्स, बेल्ट्स बनाए जाएं, साथ ही साथ या फिजिकल बैरियर्स क्रिएट किए जा सके, तो इन सबसे विंड एरोजन को रोका जा सकता है। तो ये कुछ एक मेजर, अ, कहना चाहिए कि कुछ मेजर तरीके हैं, मेजर उपाय हैं जिनको आप यूज़ करके विंड एरोजन्स को कंट्रोल, इफेक्ट जो है विंड एरोजन का वो कंट्रोल, कंट्रोल किया जा सकता है। खास करके जानवरों के द्वारा जो, अ, अ, जानवरों के द्वारा जो, अ, चराई की जाती है खेतों में, उसको रोका जाए। अ, साथ ही साथ टिलेज ऑपरेशन के बाद जितना जल्दी हो उसमें सीडिंग कर दी जाए, सोइंग की कर दी जाए। दूसरा फिर मल्च टिलेज को अडॉप्ट किया जाए, जो कि या तो ये वेजिटेटिव मल्च हो सकता है जिसमें हम क्रॉप रेसिड्यू को मिक्स करके सॉइल की मल्चिंग कर सकते हैं, अदरवाइज प्लास्टिक मल्च का भी उपयोग किया जा सकता है। स्ट्रिप टिल में, स्ट्रिप टिलेज प्रैक्टिसेस में हम जिस पर्टिकुलर लाइन में हमें सोइंग करनी है, हम सिर्फ उसी पट्टी को ही सिर्फ टिलेज करें, बाकी पूरी सॉइल को डिस्टर्ब करने की या पूरे खेत को डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इससे, अ, पूरे सॉइल को डिस्टर्ब करने से, पूरे फील्ड को डिस्टर्ब करने से जो ससेप्टिबिलिटी है विंड एरोजन की वो अधिक हो जाती है, क्योंकि टिलेज ऑपरेशन के कारण सॉइल लूज हो जाती है, साथ ही साथ जो बाइंड, बाइंड, बाइंडिंग है वो भी कम हो जाती है। तो और एक और तरीका ये है कि जो भी वेजिटेशन लगे हुए हैं या उसको परमानेंटली ग्रासेस से कवर कर दिया जाए, या जो भी वहाँ की रेगुलर ग्रासेस हैं, छोटे प्लांट्स हैं, उनको डिस्टर्ब ना किया जाए अपनी प्रैक्टिसेस के लिए। तो इस तरह से कुछ एक परमानेंट सॉल्यूशन विंड्स के बनाए जा सकते हैं। विंड ब्रेक और शेल्टर ब्रेक। विंड ब्रेक कुछ इस तरह से कार्य करता है कि जिस तरह से, जिस तरह से आपको मालूम है कि जिस तरफ की हवाएँ अधिक चलती हैं आपके क्षेत्र में, उस तरफ लाइन में आप प्लांटिंग कर सकते हैं, कुछ इस तरह ये देखिए। और छोटे-छोटे प्लांट्स, पहले छोटे प्लांट्स, फिर उसके बाद बड़े प्लांट्स, फिर उसके बाद उससे ऊँचे प्लांट, इस तरह की एक सीरीज, सो that ये कुछ एक, ये देखिए जैसे ये कुछ इस तरह से आप अलग-अलग प्लांट्स अलग-अलग हाइट के कुछ जो कि इस तरह का शेप बना सकें आप लगा सकते हैं। तो इससे आने वाली जो विंड है वो इनसे टकरा कर इनकी वेलोसिटी कम होगी और आने, आगे आने वाले क्षेत्रों में आपका जो सॉइल एरोजन है विंड के वो कम होगा। ये कुछ एक तरीके हैं शेल्टर बेड और विंड बेड के। अच्छा, इसके बाद आपको Wind Erosion ख़त्म होने के बाद आपको ये छः क्वेश्चंस के आंसर देने आने चाहिए और इनको आप असाइनमेंट में लिख लेंगे इनके आंसर्स को। How to control wind erosion को कंट्रोल किया कैसे जा सकता है, ऐसी कौन सी कॉमन टिलेज प्रैक्टिसेस हैं जिनसे Wind Erosion को कम किया जा सकता है, wind break and shelter bed क्या है, सैंड ड्यून्स इनके प्रकार, और सैंड ड्यून्स को रोका कैसे जा सकता है, रोका कैसे जा सकता है या कह लीजिए कि इसको स्टेबलाइज कैसे किया जा सकता है। ठीक है, तो ये सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको इस चैप्टर के एंड तक आ जाने चाहिए और इसको आप अपने असाइनमेंट कॉपी में लिख लेंगे। तो ये था हमारा Wind Erosion का पार्ट। बाकी अगली क्लास में हम और विस्तृत चर्चा करेंगे अन्य टॉपिक पे। Thank you.